नमस्कार दोस्तों, Vicky ki pathshala में आप सभी का तहे दिल से स्वागत। दोस्तों, आज का Video आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मैं लागत के क्वेश्चन आपको बताने वाला हूं, मल्टी चॉइस क्वेश्चन, और इन क्वेश्चनों के एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। मैं एक से लेकर पहले 11 क्वेश्चनों के बारे में आज आपसे डिस्कस करूंगा और अगले 11 क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में बना के दूंगा। तो दोस्तों, मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि Video अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इससे पहले मैंने लागत के जो 5 पार्ट की ब्रीफ समरी के मैंने पार्ट आपको पढ़ाए हैं, उन पार्टों को देखने के बाद अगर आप ये Video देखते हैं तो यकीनन मानिए कि आप 11 के 11 क्वेश्चनों को सही आंसर देंगे। अगर आपने वो सारे पार्ट नहीं देखे हैं तो मैं आई बटन पे उसका लिंक दे दूंगा, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, Video को स्टार्ट करते हैं। बट Video को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट कि Video अच्छा लगने पर इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप Vicky ki pathshala पे पहली बार आए हैं तो Vicky ki pathshala को सब्सक्राइब तो जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पहला प्रश्न पढ़ते हैं। पहले प्रश्न में क्या बोला है, बंदी लागत या बंदी या स्थिर लागत को कहा जाता है। दोस्तों, इस चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट बात है बंदी लागत और स्थिर लागत। तो आप पहले का पहले 11 क्वेश्चनों के मैं आंसर बताऊंगा, बट पहले आप खुद ट्राई करें और कमेंट में आप मुझे बताएं कि आपके 11 में से कितने नंबर आए। तो पहला क्वेश्चन है कि बंदी या स्थिर लागत को कहा जाता है। पहला ऑप्शन दे रखा है पूरक लागतें, दूसरा ऊपरी लागतें, अप्रत्यक्ष लागतें भी, उपरोक्त सभी। तो आप सोच के बताइए क्या होता है। चलिए मैं बताता हूं। देखिए, ये जो हमारी बंदी लागत है या स्थिर लागत है, स्थिर लागत या बंदी लागत अल्पकाल की स्थिति में उस लागत को प्रदर्शित करती है जिसके उत्पादन के बढ़ने, घटने या शून्य होने का जिसमें बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ता। यानी मैं कह सकता हूं कि अल्पकाल की स्थिति में अल्पकाल की स्थिति में उत्पादन में परिवर्तन या उत्पादन के स्तर में परिवर्तन होने के फलस्वरूप जिन लागतों पे किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता वह बंदी लागतें कहलाती हैं। बंदी लागतों को हम पूरक लागतें भी कह सकते हैं, ऊपरी लागतें भी कह सकते हैं और प्रत्यक्ष लागतें, अप्रत्यक्ष लागतें भी कह सकते हैं। तो इसलिए इसका डी आंसर सही होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये ऊपरी लागत वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। देखिए, इसे पूरक लागतें क्यों कहते हैं, क्योंकि जो मुख्य लागतें होती हैं वो तो परिवर्तित लागतें होती हैं, उनके साथ चलती है, इसलिए हम पूरक लागतें कह सकते हैं। ऊपरी लागत क्यों? क्योंकि ये तो हमें खर्चा करना ही पड़ता है। अगर आपने कोई बिजनेस स्टार्ट करना है तो अगर आपने लाइसेंस लेना है तो लाइसेंस लेना एक प्रक्रिया है जो कि एक बहुत जटिल प्रक्रिया है, तो वो आपकी ऊपरी लागत है। अप्रत्यक्ष लागत है क्योंकि उत्पादन में इनका कोई रोल नहीं होता इतना, बट हमें ये तब भी खर्च करनी पड़ती है, तो इन्हें हम अप्रत्यक्ष लागतें भी कह सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पहला प्रश्न जरूर समझ में आया होगा। अब बात करते हैं हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है कि जिन लागतों में उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन होने के कारण परिवर्तन होता है उनको कहा जाता है। पहले आप बताइए, पहला है प्रमुख लागतें, दूसरा है अप्रत्यक्ष लागतें, तीसरा है वास्तविक लागतें और इनमें से कोई नहीं। आप बताइए पहले। देखिए इसका जो सही आंसर है वो है ए। क्यों? प्रमुख लागतें। देखिए अगर उत्पादन के स्तर में परिवर्तन होने के फलस्वरूप जिन लागतों में परिवर्तन होता है उन्हें हम प्रमुख लागतें कहते हैं। जैसे कच्चे माल की खरीद जो हमें रोजाना खर्च करना पड़ता है, प्रमुख लागतें। देखिए दो होती हैं अल्पकाल की स्थिति में लागतें, एक, एक होती है स्थिर लागतें और एक होती है परिवर्तित लागतें। अल्पकाल की स्थिति में इस बात को आप ध्यान दें भाई, स्थिर लागत तो वो होती है जिसमें परिवर्तन नहीं होता, जबकि परिवर्तित लागत वो होती है जिसमें परिवर्तन होता है। भाई हम ये कह सकते हैं कि जो प्रमुख लागतें होती हैं जो एक उत्पादक द्वारा रोजाना खर्च करनी पड़ती है वो होती है परिवर्तित लागतें, जिसे हम प्रमुख लागतें भी कह सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको दूसरा प्रश्न भी समझ में जरूर आया होगा। अब बात करते हैं हम तीसरे प्रश्न की। तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा सही है। यहां पे फॉर्मूला दे रखा है TC equal to TFC into TVC, B part दे रखा है TC equal to TFC plus TVC, तीसरा दे रखा है TC equal to TFC plus TVC और तीस चौथा दे रखा है हमें TC equal to TFC minus TVC. तो आप बताइए कि कौन सा सही है। चलिए अब मैं बताता हूं। देखिए ये वाला आंसर तो हो ही नहीं सकता, गुणा का तो है ही नहीं कुछ भी लॉजिक, भाई डिवाइड का भी नहीं है, इनटू और डिवाइड तो वैसे ही कट गए। अब फंस रहा है हमारा क्वेश्चन टीसी, टीसी दोनों तरफ दे रखा है। भाई हम जानते हैं कि अल्पकाल की स्थिति में जो हमारी स्थिर लागत होती है यानी कुल स्थिर लागत होती है और कुल परिवर्तित लागत होती है, अगर हम उसे जोड़ देते हैं तो हमारी वो कुल लागत मिल जाती है अल्पकाल की स्थिति में। इस बात को आप जरा ध्यान दीजिए। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है कि TC equal to TFC plus TVC. अब बात करते हैं हम अपने चौथे प्रश्न की तरफ। चौथा प्रश्न क्या कह रहा है, मजदूरों को दी गई मजदूरी उदाहरण है। आप बताइए, पहला है स्पष्ट लागत का, दूसरा है निहित लागत का, तीसरा है अवसर लागत का और चौथा है इनमें से कोई नहीं। आप पहले आंसर दीजिए।
चलिए अब मैं आपको बताता हूं स्पष्ट लागतें और निहित लागतों में क्या अंतर होता है, फिर आप खुद ही बता पाएंगे। देखिए, स्पष्ट लागतें वह लागतें होती हैं जो एक उत्पादक द्वारा वस्तु तथा सेवा के उत्पादन हेतु उसे बाजार से खरीदनी पड़ती है, जबकि निहित लागतें वह लागतें होती हैं जो एक उत्पादक द्वारा किसी वस्तु या सेवा के निर्माण हेतु उसके पास वो उपलब्ध होती है। जैसे उसके पास खुद में घर पे ही, मान लीजिए मुझे एक फैक्ट्री लगानी है, तो मैं फैक्ट्री के लिए जमीन अगर किसी किसान से लीज में लेता हूं या रेंट पे लेता हूं तो वो स्पष्ट लागतें। अगर मेरी खुद की जमीन, गांव की जमीन पर ही मैं फैक्ट्री लगाता हूं तो मेरी वो निहित लागत है। तो देखिए, निहित लागत वो संसाधनों को प्रदर्शित करती है कि जो एक उत्पादक द्वारा या निर्माता द्वारा या विक्रेता द्वारा अपनी वस्तु या सेवा के बिक्री हेतु या उसके उत्पादन हेतु वह उसका प्रयोग कर लेता है खुद के। उस ये संसाधन, जो संसाधन वो बाजार से खरीदता है वो स्पष्ट लागत, जो संसाधन उसे उत्पादन के लिए चाहिए और वो उसके खुद के पास है वो निहित लागत है। निहित मतलब उसी में निहित होना, उसके पास होना। तो ये अब आपको समझ में आ गया होगा। मजदूरों को दी गई मजदूरी उदाहरण है। देखिए, मजदूरों को दी जाने वाली मजदूरी सिंपल सी बात है, बाजार से हमें खरीदना पड़ेगा, तो ये किसका उदाहरण है? स्पष्ट लागत का। आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हम अपने पांचवें प्रश्न की तरफ। जब उत्पादन का स्तर शून्य होता है तब बंदी लागत होती है। देखिए, मैंने आपको बताया है पहले, पहले मैं इसका चारों ऑप्शन पढ़ता हूं, पहले आप सोचिए फिर मैं आपको बताता हूं। भाई, जब उत्पादन का स्तर शून्य होता है तो बंदी, बंदी लागत यानी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट शून्य होती है, ऋणात्मक होती है, धनात्मक होती है या परिवर्तित लागत के बराबर होती है। आप बताइए पहले। अब मैं आपको बताता हूं, मैंने आपको पहले ही ये बात कही कि अल्पकाल की स्थिति में जो बंदी लागतें होती हैं, जो स्थिर लागतें होती हैं, वो उत्पादन के स्तर में परिवर्तित होने के फलस्वरूप उनमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता, वह सदैव एक समान बनी रहती है और सदैव धनात्मक बनी रहती है, जिसके कारण इनका जो वक्र होता है वो एक्स एक्सिस के समांतर होता है, जो कि ये प्रदर्शित करता है कि उत्पादन शून्य हो, उत्पादन बढ़े, उत्पादन घटे, उत्पादन पे किसी भी प्रकार का परिवर्तन हो, बट जो कुल स्थिर लागतें होती हैं, जो स्थिर लागतें होती हैं वो सदैव समान बन रहती है और सदैव एक्स एक्सिस के ऊपर होती है, तो ये सदैव क्या होती है? धनात्मक होती है। तो आप, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पांचवा प्रश्न भी जरूर समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं हम अपने छठे प्रश्न की। वह लागतें जो उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ परिवर्तित होती है कहलाती हैं। वह लागतें जो उत्पादन की मात्रा में परिवर्तन के साथ परिवर्तित होती है कहलाती है प्रमुख लागतें, पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन मौद्रिक लागतें, तीसरा ऑप्शन वास्तविक लागतें, इनमें से कोई नहीं, चौथा ऑप्शन। आप बताइए क्या।
चलिए अब मैं आपको बताता हूं, सबसे पहला जो है वो ये है कि भाई उत्पादन के स्तर में परिवर्तन होने के फलस्वरूप जो जो लागतें परिवर्तित होती हैं उन्हें हम प्रमुख लागतें कहते हैं, और जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें हम गौण लागतें कह सकते हैं। गौण लागतें बहुत ही सिंपल सी बात है, प्रमुख लागतें ही हैं जो कि हमारी परिवर्तित लागत को प्रदर्शित करती है, जो रोजाना एक उत्पादक के द्वारा खर्च करनी पड़ती है। देखिए जो बंदी लागतें होती है ना, किराया वो महीने में एक बार देना होता है, लाइसेंस फीस एक बार ले देना होता है। तो बहुत ही सिंपल है, बंदी लागतें या स्थिर लागत क्या होती है वो महीने में साल में एक बार करनी पड़ती है, जबकि परिवर्तित लागतें रोजाना आप खर्च करनी पड़ती है, इसीलिए इन्हें प्रमुख लागतें कहा जाता है। उत्पादन का स्तर, अगर फैक्ट्री में माल मतलब उत्पादन बढ़ाना है तो कच्चा माल ज्यादा चाहिए, यानी प्रमुख लागतें बढ़ जाएंगी। अगर फैक्ट्री में माल को कम करना है तो घट जाएगी। मतलब आप समझ सकते हो कि प्रमुख लागतें परिवर्तित लागतें होती हैं, ये उत्पादन के स्तर में परिवर्तित होने के फलस्वरूप इनमें भी परिवर्तन होता है। अब बात करते हैं हम अपने सातवें प्रश्न की तरफ। सातवां प्रश्न क्या कह रहा है, इनमें से कौन सी बंदी लागत है? सबसे पहला है बिजली का बिल, दूसरा है कच्चे माल पर खर्च, तीसरा है दैनिक मजदूरी, दैनिक श्रमिकों की मजदूरी, चौथा है हमारा स्थायी पूंजी पर ब्याज। आप बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन। अब मैं आपको इसको बताता हूं इसका सही आंसर। देखिए जो बिजली का बिल है वो तो उत्पादन बढ़ेगा तो ये बढ़ भी जाएगा, उत्पादन घटेगा तो घट भी जाएगा, उत्पादन शून्य होगा तो शून्य भी हो जाएगा, तो ये तो नहीं हो सकता बंदी लागत। दूसरी कच्चे माल पर खर्च, भाई उत्पादन बढ़ेगा कच्चे माल पर पैसा बढ़ जाएगा, उत्पादन घटेगा कच्चे माल पर खर्च करने वाला पैसा घट जाएगा, उत्पादन होगा ही नहीं तो ये शून्य भी हो जाएगा। तो ये दोनों तो उदाहरण हो गए परिवर्तित लागत के। दैनिक श्रमिकों की मजदूरी, अब दैनिक श्रमिक कौन होते हैं? जो रोजाना डेली वेजेस के जो होते हैं, इन ये भी नहीं है, ये भी जब हमें उत्पादन बढ़ाना है तो हमें ज्यादा चाहिए होंगे, इनकी मात्रा बढ़ जाएगी, घटाना है इनकी मात्रा घट जाएगी, बहुत ही सिंपल। पर ये देखिए चौथा आंसर देखिए, चौथा ऑप्शन देखिए, स्थायी पूंजी पर ब्याज। अगर हमने स्थायी पूंजी पर कहीं से पैसा उठा रखा है तो हमें उसका ब्याज उतना ही देना पड़ेगा, आप ये बात समझ सकते हैं। तो इसलिए आप ये समझिए इसका जो सही आंसर है वो है स्थायी पूंजी पर ब्याज। ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। ये तीनों के तीनों उदाहरण हैं प्रमुख लागतों के या फिर परिवर्तित लागत के। आपको ये बात समझ में आ गई होगी। प्रमुख लागतें और परिवर्तित लागतें दोनों एक ही बात है और इसके पांच Video मैंने बना रखे हैं इसकी ब्रीफ समरी के। अगर आपने नहीं देखे तो आई बटन पे लिंक दे रखा है मैंने, वहां पे आप देख सकते हैं। और मैंने न्यूमेरिकल के भी, इस बुक के अगर आप न्यूमेरिकल सीखना चाहते हैं तो उसका भी मैंने आई बटन पर लिंक दे रखा है, तो वहां पे जाके आप जरूर देखें।
अब बात करते हैं हम अपने आठवें प्रश्न की, उत्पादन के शून्य होने पर कुल लागत यानी टीसी होगी। उत्पादन के शून्य होने पर, अब जब उत्पादन शून्य होता है तो जो हमारा कुल लागत होती है वो क्या होगी? शून्य होगी, परिवर्तित लागत के बराबर होगी, शून्य कुल बंदी लागत के बराबर होगी और स्थिर लागत के बराबर होगी। आप बताइए पहले। तो देखिए, अगर जब कुल लागत शून्य होती है तो सॉरी, जब उत्पादन शून्य होता है तो उसका मतलब ये नहीं होता कि कुल लागत भी शून्य होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देता हूं। मान लीजिए मेरा सदर बाजार दिल्ली कैंट में एक कोचिंग सेंटर है। अगर मेरे विद्यार्थियों की संख्या बढ़ती है, घटती है या शून्य होती है, तो मुझे तो जिसका मैंने रेंट पर मकान ले रखा है या दुकान ले रखी है रेंट पर, उसे तो मुझे किराया देना ही पड़ेगा ना। तो देखिए, जो कुल लागतें होती है ना, वो कभी भी शून्य होने पर, उत्पादन के शून्य होने पर शून्य नहीं होती है। ये सदैव उत्पादन के शून्य होने पर कुल बंदी लागत के बराबर होती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी कि इसका ये आंसर यानी कुल बंदी लागत आंसर सही है। अब बात करते हैं हम अपने नौवें प्रश्न के लिए, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि निम्न में से कौन से सूत्र द्वारा टीवीसी का आकलन किया जा सकता है। टीवीसी मतलब कुल परिवर्तित लागत। कुल परिवर्तित लागत उस लागत को कहा जाता है जो उत्पादन के स्तर में परिवर्तन होने के फलस्वरूप जिसमें समरूप परिवर्तन होता है। यानी मतलब क्या, कुल लागत बढ़ती है ये भी बढ़ती है, कुल लागत घटती है ये भी घटती है, और जब कुल लागत शून्य हो जाती है, मतलब शून्य तो नहीं होती, यानी कुल बंदी लागत के बराबर हो जाती है, तो ये शून्य भी हो जाती है। तो देखिए, इसका पहला आंसर है एबीसी डिवाइडेड बाय क्वांटिटी। ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया कि क्वांटिटी, इसको तो अगर हम टीवीसी को क्वांटिटी से डिवाइड करते तब हमारे पास एबीसी आता। सिग्मा एमसी और टीसी माइनस टीएफसी, तो देखिए इस ये जो सीमांत लागत होती है ये कुल, कुल लागत में होने वाले परिवर्तन की दर को बताती है। बट देखिए स्थिर लागत तो सदैव समान रहती है, स्थिर लागत में तो कोई परिवर्तन होता नहीं है। एक्चुअल में ये परिवर्तन दिखाती है किसके, कुल बंदी लागत के, और सॉरी कुल स्थिर लागत, कुल परिवर्तित लागत के। तो ये ऑप्शन ये तो है ही ठीक, और ये भी, तो इसका डी आंसर बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक। आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हम अपने दसवें प्रश्न की तरफ। दसवां प्रश्न क्या कह रहा है कि औसत बंदी लागत प्रकट करती है।
औसत बंदी लागत, देखिए औसत लागत क्या होती है? किसी भी वस्तु या सेवा की एक इकाई को उत्पादित करने के लिए जो धनराशि खर्च की जाती है अल्पकाल की स्थिति में, उसे हम औसत लागत कहते हैं। अब औसत बंदी लागत क्या होती है? देखिए औसत बंदी लागत आपको मैंने बताया कि बंदी लागत क्या होती है। भाई उत्पादन के बढ़ने घटने या शून्य होने का जिस पर बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ता उसे हम बंदी लागत कहते हैं। अब औसत बंदी लागत क्या होती है? प्रत्येक इकाई के उत्पादन हेतु जो बंदी लागत होती है उसे हम औसत बंदी लागत कहते हैं। और इसका जो वक्र होता है, इसके चार ऑप्शन है, आप बताओगे पहले। रेक्टेंगुलर हाई हाइपरबोला द्वारा एक्स अक्ष के समांतर एक सरल रेखा, वाई अक्ष के समांतर एक सरल रेखा और यू आकार का। तो देखिए अगर हम बंदी लागत की बात करें या कुल बंदी लागत की बात करें तो उसका वक्र तो एक्स अक्ष के समांतर होता है, परंतु हम औसत की बात करें, क्योंकि कुल बंदी लागत में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, तो जब भी हम एक से भाग करते हैं, जैसे जैसे हम उत्पादन बढ़ता रहता है तो कुल बंदी लागत को इकाइयां बढ़ने से वो निरंतर घटती है और ऐसे घटती है कि वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला द्वारा शो करती है। ये दिखाता है कि औसत बंदी लागत में कभी भी वृद्धि नहीं होती है, ये उत्पादन के बढ़ने पर निरंतर घटता चला जाता है और ये प्रश्न आता भी है एग्जाम में। अब बात करते हैं हम ग्यारहवें प्रश्न की। आज की Video का लास्ट क्वेश्चन 12 से अगले 22 तक क्वेश्चन मैं अगले पार्ट में आपको बताऊंगा। तो ग्यारहवां क्वेश्चन अगर हम देखते हैं तो जब एमसी वक्र एसी वक्र को काटता है तब AC इक्वल टू MC होता है, AC लेस देन MC होता है, AC ग्रेटर देन MC होता है, या एस दोनों एसी और MC घटते हैं। तो देखिए जब भी MC AC को काटे या AC MC को काटे, जब भी कभी भी आपसे कोई पूछे कि प्रतिच्छेदित या काटने की बात करें तो उस स्थिति में वो हमेशा बराबर ही होते हैं। इसका मैंने दोनों का संबंध बहुत अच्छी तरीके से बता रखा है अपने समरी के पार्ट्स में, आप वहां से देख सकते हैं। तो मेरे दोस्तों आज मैंने आपको पहले 11 क्वेश्चनों के बारे में बताया है, इसके अगले 11 क्वेश्चनों का मैं आंसर आपको अगले वीडियोस में बताऊंगा। अगर आपको मेरा ये Video अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना, शेयर करना और Vicky ki pathshala पे अगर आप पहली बार आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। आप सभी के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो इसलिए आप मेरे Video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, तभी मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे Video बनाऊंगा मेरे दोस्तों, ये मैं आपसे वादा करता हूं। मिलते हैं दोस्तों अगले Video में। जय हिंद, जय भारत।